हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल स्वादिष्ट चूल्हा में। तो आज मैं आपके साथ लेकर आई हूँ Uttarakhand की एक रेसिपी। तो पहले तो आप देख सकते हैं यह है Uttarakhand के, हमारे Uttarakhand में होने वाले फ्रूट्स या फिर किसी भी हिल एरियाज़ में जो फ्रूट होते हैं, तो इनको आप पहचान सकते हैं। इनको पुलम बोला जाता है, आलू बुखारे बोला जाता है और इंग्लिश में जो है प्लम इनको बोला जाता है। तो इसी की आज दो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। एक है चटनी और दूसरी है जैम। तो सबसे पहले अच्छे से हमें इनको वॉश कर लेना है और वॉश करके जो है अच्छे से इनका जितना भी पानी है वो हमें निकाल लेना है और उसके बाद जो है हम इनको बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप, हमने इसको जो है कट कर लेना है बारीक बारीक पीसों में, पीसेस में। तो इस तरीके से जो है इस पुलम की, आलू बुखारे की या प्लम की जो है आप जैम और चटनी बना के इसका आप यूज कर सकते हैं। और अगर कुछ पुलम तो ऐसे होते हैं कि मीठे होते हैं और कुछ खट्टे होते हैं। अगर ये ज़्यादा खट्टे हैं तो इनमें जो है चीनी की ज़रूरत ज़्यादा रहती है और अगर ये मीठे हैं तो इनमें उसी अकॉर्डिंग चीनी जो है कम पड़ती है। तो इस तरीके से हमने इनके पीस कर लेने हैं और बीज की गुठली को निकाल लेना है। तो यहाँ पे हमने गुठली सबकी अलग कर ली है और अराउंड एक किलो के आसपास हमारे यह पूलम यहाँ पर काट के हमने तैयार किया हुआ है। तो एक गैस में हमने बर्तन लिया हुआ है और उस बर्तन में हमने यहाँ पे आधा किलो के आसपास जो है हम जो हमारे पुलम हैं कटे हुए उनको डाल लेंगे और एक से डेढ़ गिला, गिलास के आसपास चीनी यहाँ पे हमने डाल लेनी है। तो इन दोनों को हमें यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अभी हम ऐसे धीरे धीरे यहाँ पर चलाते हुए मिक्स करेंगे और थोड़ी देर में आप देखेंगे कि चीनी ने यहाँ पे पूरा जो है बिल्कुल जो है लिक्विड यहाँ पे बन चुकी है। तो चीनी का यहाँ पे जो है ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा और पूरा लिक्विड यहाँ पे जो है चीनी बन जाएगी। तो अभी देखते हैं हमने और ना ही जब हमने जैम बनाया है तो ना इसमें हमने कोई कलर यूज किया हुआ है और ना ही कोई प्रिजर्वेटिव यूज़ किया हुआ है। तो देखिए धीरे धीरे चीनी यहाँ पर मेल्ट हो रही है और इस तरीके से हमें थोड़ी देर इसको चलाना है और जब चीनी हमें लगे कि अच्छे से मेल्ट हो गई है तो उसके बाद हम इसको ढक्कन रख के पकाएंगे। तो अब धीरे धीरे चीनी हमारी यहाँ पर लगभग मेल्ट हो चुकी है और हमने ढक के यहाँ पर रख लिया है। तो इस तरीके से पंद्रह मिनट के आसपास हमारी जो है यहाँ पे ये जैम बनने में लगते हैं। तो और लेकिन अब जब ढक्कन लगाते हैं तो बीच बीच में दो दो तीन तीन चार चार मिनट में जो है हमें इसको चलाते रहना है। क्यों? क्योंकि अगर हम नहीं चलाएंगे तो नीचे इसमें तला लग जाएगा। तो देखिए इस तरीके से हमें इसको चला लेना है और इसको थोड़ा मैश भी हम अपने दारू से कर लेंगे। तो इस तरीके से इसको हम चला लेंगे। तो देख सकते हैं कितना इसका अभी लिक्विड बचा हुआ है। तो थोड़ी देर इसको और पकाएंगे। अब इसकी कंसिस्टेंसी लगभग तैयार होने को है, लेकिन हम इसको जैम बना रहे हैं तो थोड़ी देर इसको हम और चलाएंगे। और अभी यहाँ पे हमें जो है अब हमें इसको ढक्कन कम ही लगाना है और लगभग चलाते हुए ही ऐसे पकाना है, क्योंकि अगर हम इसको अब ज़्यादा अगर इसको ढक्कन लगाएंगे तो ये नीचे बर्तन के तले में जो है चिपक जाएगा। तो चलाते हुए घुमाते हुए हमें इसे तैयार करना है। तो लगभग जैम हमारा तैयार होने को है।
देख सकते हैं तो यहाँ पर हम जो है अब गैस ऑफ़ कर सकते हैं, क्योंकि जैम हमारा लगभग तैयार है और जब हम ये ठंडा हो जाएगा तो इसके बाद ये और जो है गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे गैस हम अपनी ऑफ़ कर देंगे। तो यह है तैयार है हमारा खट्टा मीठा जैम, ठीक है। तो अब दूसरा आइटम हम तैयार करेंगे चटनी। तो उसको जो है ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। जो भी हमने पीसेस कट किए हुए थे, लगभग आधा किलो के आसपास हमारे पास पुलम रखे हुए हैं, तो इसको हम ग्राइंड करेंगे। और यहाँ पे हमने पैन लिया हुआ है, उसमें हम खरबूजे के बीज यहाँ पे डाल रहे हैं। तो इसको मगज़ के बीज भी बोला जाता है। तो इसको हम जो है अच्छे से जो है यहाँ पे भून लेंगे बर्तन इसमें एक मिनट के आसपास, और इसके बाद हम निकालेंगे। अगर आप चटनी में गोला डालना चाहते हैं, किशमिश डालना चाहते हैं, तो उसको भी यहाँ पे आप फ्राई कर लेंगे। तो जिससे क्या होता है कि उनका टेस्ट कुरकुरा हो जाता है। और यहाँ पे बर्तन में हमने कुछ भी ऐड नहीं किया, कोई भी ऑयल यहाँ पे हमने नहीं डाला है। और डायरेक्ट जो भी हमने प्लम जो है अभी ये इसको हमने ग्राइंड किया हुआ था, डायरेक्ट उसे हमने बर्तन में डाल लिया है। अब जो है इसको हम थोड़ी देर चलाते हुए करेंगे और साथ ही साथ जो भी ग्राइंडर जार में जितना भी हमारा पेस्ट जो बचा हुआ है इसका, तो पानी के साथ उसको ले लेंगे। तो थोड़ा चटनी हमारी चटनी है, तो इसमें हम थोड़ा पानी जो है यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमें चलाना है और चीनी हम यहाँ पे एक गिलास के आसपास डाल रहे हैं। और अगर बहुत ज़्यादा खट्टे आपके पास पुलम है तो उसमें चीनी आप थोड़ा ज़्यादा ऐड करिए। तो ये चटनी है तो इसीलिए हम इसमें नमक भी डालेंगे, मिर्च भी डालेंगे, जिससे हमारी चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो ये देख सकते हैं किसकी मतलब इतना हमने इसमें पानी ऐड कर लिया है, तो इसकी कंसिस्टेंसी किस तरीके की है। अब हमने यहाँ पे यूज़ किया है कलर के लिए कश्मीरी मिर्च। आप चाहें कश्मीरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं भी करेंगे तो कलर तो इसका वैसे भी अच्छा आता है। और साथ ही साथ इसमें जो लाल मिर्च है वो आप ऐड कर सकते हैं अगर आप मिर्च पसंद करते हैं। यहाँ पे हमने डेढ़ से दो चम्मच के आसपास आप नमक यहाँ पे ऐड करना है। ये भी डिपेंड करेगा कितना खट्टा है जो है आपका पुलम। तो उसको हम चलाएंगे। तो अब यहाँ पे हमने जो भी ढक्कन जो है लगा लेना है, तो इस तरीके से। और बीच बीच में इसको भी हमें चेक करते रहना है, क्योंकि अगर हम इसे चेक नहीं करेंगे टाइमली तो ये जो है नीचे बर्तन में चिपक जाएगा। तो इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, तो अराउंड ये भी 10 से 15 मिनट के आसपास पकने में लेता है। तो इस तरीके से हमें इसको अपनी जो है चटनी भी जो है इसकी तैयार कर लेनी है। तो यहाँ पे चटनी हमारी तैयार है, गैस को ऑफ़ कर देंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा इसको नहीं करना है जैम की तरह, क्योंकि चटनी जो है थोड़ी पतली ही अच्छी लगती है। और लास्ट में हमने यहाँ पे खरबूजे के बीज ऐड कर लिए हैं। आप चाहें तो चटनी में जो भी आइटम पड़ते हैं, जैसे कस किशमिश है, गोला है, ठीक है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो तैयार है हमारी चटनी। तो दोनों ही आइटम हमारे तैयार हो चुके हैं और इन्होंने टोटल समय लिया है आधे घंटे के आसपास। तो ये चटनी की कंसिस्टेंसी हमारी देख सकते हैं। तो इस तरीके से चटनी आप बना सकते हैं और इसको फ्रिज में रखकर आराम से वन वीक के लिए तो ईजिली आप हम जो है इसको यूज कर सकते हैं। तो तैयार है हमारी चटनी और यह है हमारा जैम। तो जैम का मैं आपको कंसिस्टेंसी दिखाऊँगी, जिस तरीके से मार्केट में हम ख़रीदते हैं बिल्कुल उसी तरीके का जो है यहाँ पे जो हमारा जैम बिल्कुल तैयार हुआ है, without preservative and without colour. तो इसका नेचुरल कलर है ये। तो देखिए इसको बिल्कुल जैसे मार्केट में हम लेते हैं इसी तरीके का रहता है और टेस्ट भी बिल्कुल वही इसमें आया है, खट्टा मीठा इसका टेस्ट है, ठीक है। तो ये है हमारा पुलम का जैम, ठीक है। तो अब चटनी आप हमारी तैयार है, खट्टी मीठी नमकीन चटनी, ठीक है। तो दोनों आइटम हमारे तैयार हैं। तो कैसा लगा आप लोगों को मेरा वीडियो? अगर मेरी वीडियो पसंद।